मुझे इश्क है तुझी से, मेरी जान जिंदगानी, तेरे पास मेरा दिल है, मेरे प्यार की निशानी, मुझे इश्क है तुझी से। हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel math masti पर। दोस्तों मैं हूं विपिन यादव और आज हम आपको पढ़ाने वाले हैं inequality reasoning में भर भर के क्वेश्चन पूछ रहा है। इससे मैंने पहले भी पढ़ा रखा है, लेकिन पहले जो बैंकिंग के लिए पढ़ाते थे और आप लोगों ने अगर वीडियो देखा होगा तो आप बना के आए होंगे। हालांकि आज मैं अलग तरीके से बताने वाला हूं और ऐसा तरीका बताने वाला हूं कि निश्चित पर आदमी एक बार सीख ले तो मरने के बाद उसकी हड्डी जल जाए, उस हड्डी को भी याद रहेगा कि ये टॉपिक कैसे पढ़ा था। कोई क्वेश्चन गलती नहीं होगा। आपके सामने प्रश्न जो दिख रहा है, इस तरह के बहुत सारे प्रश्न मैं लेकर आया हूं, जो सवाल एनटीपीसी में तो पूछा ही था, अब ग्रुप डी में भी पूछ रहा है। हालांकि ये बैंकिंग का चैप्टर है, लेकिन अब पूछ रहा है तो आपको पढ़ के जाना पड़ेगा। ये सारे सवाल अगर बनाओगे ना तो पांच मिनट काफी है, ना पेन उठाने की जरूरत पड़ेगी ना पेपर लेने की जरूरत पड़ेगी। सारे सवाल पांच मिनट में ये दसों सवाल को आप बना के रख देंगे। लेकिन आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि इसको हम कैसे पढ़ें कि पेन पेपर उठाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। समाज में पक्का आएगा, इसकी तो गारंटी है भैया। तो सबसे पहले जान लीजिए कि दूगो परिवार के बीच यहां पर जो होता है, दूगो परिवार है, मान लीजिए किसी गांव में, किसी समाज में, किसी टोला में दो परिवार है। पहला परिवार में तीन आदमी, उसमें कौन कौन है, एगो ग्रेटर देन है, दूसरा जो है ग्रेटर देन इक्वल टू है, और तीसरा है इक्वल टू। ठीक है, मान लो एगो बड़का भाई या छोटका भाई या एगो बहन है एकरा, माने एक परिवार में ही तीन गो, और एक दूसरा परिवार है जिसमें भी तीन सदस्य हैं, इसमें होगा एगो लेस देन, इसको लेस देन बोलते हैं, दूसरा इसका है लेस देन इक्वल टू, जैसे इसमें ग्रेटर देन था फिर ग्रेटर देन इक्वल टू, तो उसी तरह इसमें लेस देन और लेस देन इक्वल टू, और तीसरा इसके पास भी एक बहन है जिसका नाम इक्वल टू है। ठीक है, माने इस परिवार में भी तीन सदस्य, इस परिवार में भी तीन सदस्य। अब जब शादी विवाह के बात होगा तो सुन लीजिए, कहता है दोनों अलग अलग धर्म को मानने वाला है, कहता है कि ई परिवार में हम हरगिज शादी नहीं करेंगे। आ ई भी क्रिया खैले है, एकदम कसम खा ले कि हम भी अपने किसी भी सदस्य का इस परिवार के साथ कोई रिलेशन नहीं बना सकते, यानी कोई रिश्ता नहीं बनेगा, यहां कोई शादी विवाह नहीं होगा। मतलब यह है दोस्तों कि अगर सवाल में इस परिवार से और इस परिवार से, दोनों परिवार से क्वेश्चन आता है तो वो क्वेश्चन बिल्कुल गलत होगा, वहां ये सब सत्य मानने के लिए तैयार नहीं होता है। आइए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि आखिर क्या है इसमें। तो सबसे पहले जान लीजिए कि अगर किसी भी सवाल में इस तीन सिंबल का चर्चा हो रहा है, कथन में देगा। कथन में इस तीन symbol greater than greater than equal to और इक्वल टू तो अगर तीनों है तो जो निष्कर्ष में ये वाला रहेगा वो सही हो जाएगा। माने हमको प्राथमिकता इसको देना है। अगर किसी सवाल में m बड़ा है n से और फिर greater than equal to p और बराबर बराबर दे दिया है, आपको मान लो कि यहाँ पर t लिख दिया। ये एक कथन दे दिया, मान लो, समझो कि कथन है। इस कथन में देखो क्या है, greater than greater than equal to equal to, ये greater than greater than equal to और इक्वल टू, ये तीनों चीज़ दिया है। तो अब आपका जो सही होगा वो क्या होगा? अगर मान लीजिए कि ऐसा दे दिया गया m greater than equal to और टी, ऐसा रिलेशन दे दिया, तो m से टी तक दिया, तो m से टी तक में देख लेना है कि कौन कौन सिंबल है, तो ग्रेटर देन और ग्रेटर देन इक्वल टू, तो इसमें सबसे पहले कौन है? ग्रेटर देन, तो ग्रेटर देन वाला निष्कर्ष सही होगा, बाकी नहीं होगा। तो इसमें ग्रेटर देन इक्वल टू है, इसीलिए निष्कर्ष गलत होगा। लेकिन कोई निष्कर्ष ऐसा रहता कि m आ ग्रेटर देन आ, आ लास्ट में टी रहता, तो देखिए m और टी के बीच greater than greater than equal to और इक्वल टू है, ये तीन सिंबल है, तो सबसे पहले कौन आ रहा है इसमें? देखिए तीनों में सबसे पहले ये है, सबसे बड़का भाई है, तो एकरे परिवार में चलेगा, इसी को मुखिया सब कह रहा है। आ ई नहीं है तब ही मझिलका रहेगा मुखिया। अब बहन के कौन मुखिया बनने देता है? कहता है तू चुप, तुमको नहीं बोलना है, तुम जाएगी दूसरा घर है, तुम यहाँ हमारा घर के मुखिया नहीं है, ऐसे नहीं करता है लोग। तो इस ये तीनों में से मुखियाई अगर ये नहीं है सवाल में, ये दोनों है, तो इसका चलती चलेगा, ये सही होगा। लेकिन इसका सही, ये सही तभी होगा जब दो बहन रहेगी, तीन बहन रहेगी, तो बहन बहन भाई न रहे तब सही हो जाएगा, ये समझ लीजिए। यानी m बड़ा है टी से, अगर यहां है m ग्रेटर देन टी, तो क्वेश्चन में देखिए greater than greater than equal to और इक्वल टू है, तो इस सब में सबसे बड़का भाई यही नहीं, तो ये सही हो गया निष्कर्ष। एक सवाल पर हम आपको लेके चलते हैं और देखिए आपको हम एक सवाल देते हैं, ये ऐसा क्वेश्चन पूछा जाता है, खटाक से इस सवाल को बना लीजिएगा। जैसे ही आपको ऐसा सवाल आता है सबसे पहले आ जाइए निष्कर्ष पर और कुछ नहीं करिए। निष्कर्ष पर जैसे ही आते हैं तो आप यहां देखिए कि दिया हुआ है m ग्रेटर देन n, तो m ग्रेटर देन n है तो आपको m और n के बीच जाना है। तो m और n के बीच में देखना है कि सिंबल कौन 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 आ रहा है, तो ग्रेटर देन, फिर ये ग्रेटर देन इक्वल टू और ये है इक्वल टू। तो दोस्तों आपको मैंने अभी बताया था कि सब में से सबसे बड़का भाई, इस परिवार का मुखिया कौन होता है? ग्रेटर देन। अब ये न रहेगा तब मझिला भाई, अब बहन के चलबे नहीं करता है कुछ। तो यहां पर आप समझेंगे कि ये ग्रेटर देन मुखिया है, यहां ग्रेटर देन है तो ये सही है, ये निष्कर्ष सही है।
दूसरा है देखिए, एन लेस देन टी है, एन लेस देन टी है, तो जब मैं पहले वाले को मिटा देता हूं, एन लेस देन टी है, ठीक है ना, तो एन लेस देन टी है तो आप यहां पर समझो कि एन यहां है और टी यहां है, टी यहां है, टी यहां है, तो सिंबल कौन कौन यूज हुआ एन और टी के बीच में, एन यहां है, टी यहां है, तो greater than equal to symbol आया था, इक्वल टू आया था, उसके बाद ये लेस देन आया था, उसके बाद ये लेस देन आया था। दोस्तों मैंने थोड़ा देर पहले बताया था कि पहले परिवार में greater than, greater than equal to, और तीसरा एक बहनिया है जिसका नाम इक्वल टू, और दूसरा एक परिवार है जिसका पहला सदस्य लेस देन, दूसरा सदस्य लेस देन इक्वल टू, और तीसरा इसकी भी बहन है जिसका इक्वल टू ही हमने इसका नाम रख दिया है। सुन लीजिए, इस दोनों परिवार में कोई शादी विवाह, कोई समझौता, आपस में कोई रिलेशन नहीं रहेगा। तो यानी कि यहां पर यह हो गया कि ये जितना सिंबल है इसमें ग्रेटर देन और लेस देन भी आ गया तो ये कोई रिलेशन नहीं बनाएगा, ये गलत हो जाएगा। मतलब इससे इसका कोई मैच नहीं होना है, इससे इसमें नहीं जाएगा और इससे इसमें नहीं आएगा। आपको लगता है कि बिल्कुल आसान तरीके से समझ में आ गया होगा। तो अगर ये बात आ गया, सुन, सुन लीजिए, यानी ग्रेटर देन आ गया और लेस देन आ गया, वो निष्कर्ष गलत। ये एन है और एन से टी में अगर ये दोनों चीज आ गया है, ग्रेटर देन भी आ गया है, लेस देन भी आ गया, इधर गलत हो गया। अब आगे हम बढ़ेंगे और बताएंगे कि कोई ऐसा जगह कहां पर सही होगा, कहां गलत होगा, ये आगे क्लियर होगा। हम आते हैं, आपको सीधे सवाल पर लिए चलते हैं और देखिएगा, इतना बात खाली याद रखिएगा। पहला बात क्या याद रखिएगा कि ग्रेटर देन, दूसरा है आपका ग्रेटर देन इक्वल टू, और तीसरा तो इक्वल टू। ये तीनों सिंबल में से अगर तीनों आता है कथन में तो ये वाला सही रहेगा जिस निष्कर्ष में रहेगा। अगर केवल ये दोनों आता है तो केवल यही सही रहेगा, और केवल इक्वल टू इक्वल टू रहेगा तब इक्वल टू वाला सही होगा, ठीक है ना। और लेस देन वाला इक्वल टू वाला रहेगा तो गलत होगा। देखिए सवाल पर आते हैं। एक सवाल आपके सामने है जो कि पूछा गया 2021 में एनटीपीसी के एग्जाम में। सवाल यहां पर देख लीजिए, सवाल तो देख लिए, अब आते हैं सीधे हम यहां निष्कर्ष पर, निष्कर्ष पर आएंगे और निष्कर्ष पर देखेंगे। देखिए इसमें देख लीजिए कि एक ही कथन दिया हुआ है और कभी दो कथन रहता है तो उसको हम ऐड भी करते हैं। एक ही कथन है यहां से यहां तक, W और X, तो W और X कहां है इसमें देखिए, W इधर है और X कहां है, इधर है। तो W से चलेंगे X के तरफ, W से चलेंगे किसके तरफ, X के तरफ। तो W लेस देन X है, तो W से अगर X तक आइएगा तो इधर से इसको लेस देन न पढ़िएगा। देखिए दोस्तों, अगर A लेस देन B इसको पढ़िएगा, और अगर ऐसे लिख देते हैं A less than B, तो इधर से पढ़ेंगे तो भी ए लेस देन बी पढ़ेंगे इसको, और इधर से पढ़ेंगे तो ए लेस देन बी पढ़ेंगे, लेकिन अगर इधर से पढ़ते तो बी ग्रेटर देन ए, मतलब बी से ए छोटा है। यहां भी बता रहा है कि ए छोटा है किससे, बी से, यानी जन्ने नोक तन्ने छोट। ये देखिए भाला के मुंह कमजोर के ने न घुमाइएगा, मजबूतहा के ने भाला लेके जाइएगा तो ध के घुमा देगा आपके ने, गड़बड़ाइए जाएगा। इसलिए हमेशा कमजोर आदमी के तरफ भाला घुमाया जाता है। ये देखिए भाला का मुंह किसकी इधर, कमजोरहा के तरफ। तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हैं। जैसे अगर रहे कि P बड़ा है K से, है ना, या K को ऐसे P को इधर, तो P के इधर ऐसे बना दीजिए, भाला के मुंह के के तरफ, भाला के मुंह के के तरफ। इधर से पढ़ेंगे तो P ग्रेटर देन K कहेंगे, इधरों से पढ़ेंगे तो P greater than K कहेंगे। लेकिन अगर हम K के तरफ से पढ़ेंगे तो K less than P कहलाएगा। आइए हम आते हैं सवाल पर। तो W और X है, तो W से X के तरफ आने हैं, क्योंकि निष्कर्ष हमारा WX है, तो W less than equal to में लेस देन वाला सही होता है, लेस देन वाला सही, क्योंकि मैंने बताया था कि लेस देन, दूसरा लेस देन इक्वल टू और तीसरा इक्वल टू, ये तीनों में से सही कौन होता है, ये वाला होता है। तो यहां पर दुइये गो है, W के तरफ से आइए, क्योंकि W less than X है, तो W के तरफ से आए, W less than और इक्वल टू, यानी ये सिंबल और ये सिंबल है, सबका मुखिया कौन है ये, तो लेस देन वाला सिंबल है, ये सही हो गया, पहला निष्कर्ष सही। दूसरा Q बराबर S है, तो Q बराबर S, Q और S के बीच में क्या क्या है देखिए, तो Q और S के बीच में क्या क्या है भैया, Q यहां है और S यहां है, तो S से Q तक जाइएगा, S से सॉरी Q से S, Q बराबर S, तो Q less than less than equal to greater than greater than, less than भी आ गया, लेस देन भी आ गया, अब देखिए इक्वल टू आ गया, अब ग्रेटर देन आ गया, फिर ग्रेटर देन इधर से आ रहे हैं तो इसलिए हम ग्रेटर देन इसको पढ़े हैं। तो बताइए दोनों तरह के सिंबल आ गया तो गलत हो गया। मैंने बोला था कि लेस देन वाला ग्रेटर देन वाला से रिलेशन नहीं बनाएगा, न ग्रेटर देन वाला लेस देन से, न लेस देन ग्रेटर देन से, ठीक है, तो इसीलिए ये हो जाएगा गलत। हमारा पहला निष्कर्ष सही होगा और केवल निष्कर्ष दो पालन करता है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब देखिए दोस्तों, ये जो सवाल है आपको बहुत बड़ी इसमें एक बीमारी है, ये सिखा देगा आपको कि उस बीमारी को पकड़ना कैसे है। पहले तो आइए हम इस सवाल पर आते हैं। ये आपका कथन है और ये चार निष्कर्ष है, निष्कर्ष दिए हुए हैं। अब अगर हम बनाएंगे तो यहां देखेंगे, हम निष्कर्ष पर चलेंगे तो m greater than q, m के तरफ से चले m greater than q पर है, तो m के तरफ से चलेंगे हम q तक आएंगे तो हमको मिलेगा इक्वल टू, उसके बाद m से चलेंगे ग्रेटर देन इक्वल टू, और m से चलेंगे तो ग्रेटर देन इक्वल टू। तो इसमें सही कौन होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू, तो यहां ग्रेटर देन नहीं है तो यह गलत है। दूसरा आगे हम चलेंगे अगले निष्कर्ष पर। अगले निष्कर्ष पर चलेंगे तो d less than equal to q है, तो d से q पर चलेंगे, d से q के तरफ, d से q के तरफ, तो d से आइएगा q के तरफ तो क्या क्या मिलेगा, लेस देन मिलेगा, इक्वल टू मिलेगा, फिर ग्रेटर देन इक्वल टू, तो लेस इधर से आ रहे हैं तो less than great equal to greater than equal to, दो गो परिवार का मिला, लेस देन है, और उधर से इसको ग्रेटर देन इक्वल टू पढ़िएगा तो बिल्कुल गलत है, ये भी गलत। दूसरा अगले निष्कर्ष पर आते हैं, तीसरा पर, ये तो गलत हो गया। तीसरा पर आते हैं दोस्तों, m बराबर q, तो m से q पर जा रहे हैं, m से जा रहे हैं q पर, तो क्या हो रहा है, बराबर ग्रेटर देन इक्वल टू और फिर ग्रेटर देन इक्वल टू में ग्रेटर देन इक्वल टू सही होता, ये नहीं है, ये भी गलत। और तीसरा c लेस देन d है, c से d पर जाना है, c के तरफ से जाना है d पर, c के तरफ से जाना है d पर, तो c से d पर जाइएगा तो पहले लेस देन इक्वल टू, फिर मिलेगा इक्वल टू और फिर मिलेगा ग्रेटर देन, तो गड़बड़ा गया, गड़बड़ा गया, क्या कि लेस देन इधर से गया लेस देन इक्वल टू हुआ, फिर ग्रेटर देन दो परिवार का मिल गया, तो ये भी गलत। लेकिन इतना करके आप चले जाएंगे, लेकिन यहां पर इस सवाल का जवाब नहीं है आपका, इसमें तो आया जो कोई भी नहीं है, नहीं कोई भी निष्कर्ष सही नहीं है। लेकिन नहीं दोस्तों, याद रखना कि जब कभी भी आपको निष्कर्ष का पहला पद और अंतिम पद किसी और निष्कर्ष से मिलता है तो चेक करने की जरूरत है। वहां हो जाता है दोस्तों आइदर का केस। आइदर का केस क्या हो जाता है सुन लो। जैसे पहले निष्कर्ष में एम और क्यू है, कोई और निष्कर्ष है जिसमें एम और क्यू है, तो एम एम क्यू क्यू, मतलब इसके निष्कर्ष के पहला पद, इस निष्कर्ष के पहला पद, इस निष्कर्ष के दूसरा पद, इस निष्कर्ष के दूसरा पद मिल रहे हैं, तो अब इसको चेक करने की जरूरत है। चेक करने की क्या जरूरत है समझ लो जरा। ये दोनों यहां है कि m और q के बीच क्या रिलेशन आ रहा है समझो। M बड़ा है q से और m बराबर भी है q से, यहां m बड़ा है q से और m बराबर भी है q से। अगर ये बात लिख दें तो ये दोनों निष्कर्ष मिलकर इस बात तक पहुंचा देता है आपको। ये कहता है कि m बड़ा है q से, चलो m बड़ा है q से मान लिए। ये कहता है m बराबर है q से, m बराबर है q से, ये दोनों निष्कर्ष ये चीज लाता है। और m और q के बीच देखो क्या सही हो रहा है। M से चलेंगे q के तरफ तो पहले इक्वल टू, फिर ग्रेटर देन इक्वल टू और फिर greater than equal to. M से चल रहे हैं तो क्योंकि पहले m है तो m के तरफ से बढ़ेंगे q पर।
एम और क्यू में एम पहले है क्यू बाद में, तो एम से चले क्यू पर आए, तो इसमें ग्रेटर देखो इधर से आए हैं इक्वल टू और ग्रेटर देन इक्वल टू, तो ग्रेटर देन इक्वल टू ये दोनों मिलके बना दे रहा है, अतः या तो ये सही होगा या ये सही होगा, यानी इसका जवाब होगा या तो केवल दो या सिर्फ चार सही होगा, या तो केवल दो या केवल चार सही होगा। देख लो कथन कहता है, कथन कह दिया कि ए एम, एम जो है क्यू के बड़ा, क्यू से बड़ा, एम जो है क्यू से बड़ा या बराबर होगा। इसमें इतने सिंबल आया है, देखिए इधर से एम से क्यू तक आते हैं तब बराबर या बड़ा का सिंबल आता है। यहां से यहां तक में बस इतने समझ में आता है कि एम या तो क्यू से बड़ा होगा, क्यू से बड़ा होगा या बराबर होगा। इस बात को हम ऐसे भी लिख सकते हैं, एम या तो क्यू से बड़ा होगा या क्यू के बराबर होगा, ऐसे भी लिख सकते हैं। ये दो बात होगा और ये दोनों निष्कर्ष मिलकर बता देता है कि या तो एम क्यू के बराबर होगा या एम क्यू से बड़ा होगा, एम क्यू से बड़ा होगा या एम क्यू के बराबर होगा। इतना ही बात इस कथन में है कि एम और क्यू के बीच एम या तो क्यू से बड़ा होगा या बराबर होगा, इतना ही बात आता है। ये कथन का बात ये दोनों निष्कर्ष मिलकर पूरा कर देता है। तो या इधर का केस हो गया, या तो केवल दो या तीन चार सही है। और आपको एग्जाम में तुक्का मारने के लिए सीधा देना, पहला पहला, दूसरा दूसरा मिल रहा है, मार देना इधर का केस ऑप्शन देख के। चलिए आगे सवाल देखिए, यहां पर दो गो कथन दिया हुआ है, m greater than L greater than N, दूसरा है एन बराबर आर, तो यहां ही लिख दीजिए एन बराबर आर, पूरा एक कथन हो गया। अब इसको हमको देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि एन बराबर आर है, एक ही कथन में इसको कन्वर्ट कर दिया। अब देख लो निष्कर्ष का जवाब दो, इधर से पढ़ रहे हैं शुरू से, आर ग्रेटर देन एल, तो आर से एल के तरफ चलेंगे। अच्छा सॉरी, यहां एन के जगह क्या लिखेंगे, आर ना लिखेंगे, एन बराबर आर है तो एन बराबर आर लिख दिए। अब सुनिए पढ़िए, आर के तरफ से चलिएगा, आर ग्रेटर देन एल, तो आर के तरफ से चलेंगे एल तक आएंगे, तो यहां है इक्वल टू, उसके बाद है उधर से आ रहे हैं तो लेस देन, तो इक्वल टू और लेस देन में लेस देन सही होता है, यहां ग्रेटर देन दिया है, पहला गलत। दूसरा आते हैं, दूसरा क्या दिया है, आर लेस देन एम, इधर से पढ़ेंगे, आर के तरफ से पढ़िएगा तो आर लेस देन एम में ना पढ़िएगा, तो आर के तरफ से एम तक पहुंचिए, आर से पहुंचना है कहां तक, एम तक, तो यहां है इक्वल टू, फिर आ रहा है लेस देन, इधर से आने पर फिर आ रहा है लेस देन, तो इस सब में लेस देन सही होता है ना। मैंने बताया था कि पहला परिवार जो था ऐसे, अगर लेस देन रहेगा, फिर लेस देन इक्वल टू रहेगा, फिर इक्वल टू रहेगा, तो लेस देन वाला सही होता है।
तो इसमें क्या है दोस्तों, हम पढ़ रहे हैं, उल्टा पढ़ के चल रहे हैं, इसीलिए हम कह रहे हैं इधर से पढ़ रहे हैं तो ये इक्वल टू लेस देन इधर से पढ़ते आ रहे हैं, लेस देन लेस देन हो गया। तो यहाँ लेस देन दिया है, आर लेस देन एम, यानी लेस देन वाला सही होगा। दूसरा निष्कर्ष सही है हमारा, यानी कि हम कह सकते हैं केवल निष्कर्ष दो अनुसरण करता है, ऑप्शन बी आपका आंसर हो जाएगा। है ना आसान? आइए अगला सवाल पर आते हैं। एक सवाल आपके सामने ये देखिए। अब अच्छा, इसमें हम दो क्वेश्चन ऐसा भी करवाने वाले हैं जो आपको फंसाएगा, बिल्कुल फंसाएगा। देखिए एक ही कथन है इसमें, सीधा ये निष्कर्ष पर h less than L है, तो h से l के तरफ, h less than L, h से कहां चलेंगे, L तक, h से L तक चलेंगे तो less than equal to less than में लेस देन सही होगा, लेस देन सही होगा तो ये सही है। दूसरा है h से L तक चलेंगे और ये ग्रेटर देन इक्वल टू दिया है, h से L तक चलिएगा तो लेस देन इक्वल टू और लेस देन दिया है, ये तो दे दिया ग्रेटर देन, तो गलत दे दिया पहला ही, क्योंकि यहां लेस देन इक्वल टू और आगे है लेस देन, तो इसमें लेस देन वाला आंसर सही होता है, यहां ग्रेटर देन इक्वल टू दिया गलत। दूसरा है Q से H तक चलना है, Q से H तक चलना है, तो Q से H तक चलना है, Q less than H, Q से H तक चलना है दोस्तों, कहां से कहां तक चलना है, Q से, क्योंकि शुरू निष्कर्ष जो हुआ है Q से H, Q से चला है H तक, तो Q यहां है और Q से अगर हम H तक आते हैं तो सिंबल मिला पहले लेस देन, फिर मिला लेस देन इक्वल टू, फिर मिला ग्रेटर देन, गड़बड़ा गया, फिर ग्रेटर देन इक्वल टू। अब बताइए क्या इसके बीच इधर से आइएगा less than, less than equal to greater than. मैंने आपको बोला था कि लेस देन और ग्रेटर देन वाला का कभी रिलेशन नहीं बनता है, ये भी गलत हो गया, यानी पहला बिल्कुल सही है, केवल निष्कर्ष एक उपयुक्त है, ऑप्शन ये सही। आपको केवल इतना बात जिसको याद हो गया ना कि मान लो ये ग्रेटर देन, दूसरा ग्रेटर देन इक्वल टू और तीसरा बड़ा सिंपल इक्वल टू। इस परिवार के बीच का अगर कोई क्वेश्चन है कथन में दिया हुआ है तो अगर निष्कर्ष में यह है तो यही सही होगा। और दूसरा आपको अलग याद रखना है कि लेस देन पहला, दूसरा इसका सदस्य लेस देन इक्वल टू, तीसरा सदस्य इसका इक्वल टू, कोई दिक्कत नहीं। इसके बीच है तो ये सही, इन दोनों के बीच है तो ये वाला निष्कर्ष सही, ऐसा ही तो होगा। लेकिन इसमें से इसका रिलेशन बनाएगा तो वो गलत होगा। चलो ये दोनों परिवार एक दूसरे से एकदम खफा है। सुनिए यहां पर देखिए कथन ये दिया हुआ है, सीधा निष्कर्ष पर आते हैं, तीन निष्कर्ष दिया हुआ है, कौन सही है बताइए। एस लेस देन भी दिया है, यू दिया है, तो एस से यू पर जाना है, हमको जाना किधर, एस से यू पर। निष्कर्ष जिधर से शुरू हो रहा है उधर से चलिए, एस से यू, तो एस से अगर यू के तरफ आएंगे तो यहां क्या दिया है, लेस देन, और फिर क्या दिया है, ग्रेटर देन, इधर से आएंगे तो गड़बड़ा गया, दो गो परिवार का सदस्य आ गया, गलती है, यानी ये गलत। दूसरा भी बराबर पी दिया है, भी बराबर पी दिया है, देखिए दोस्तों भी बराबर पी, तो भी से आप चलेंगे पी के तरफ, भी से चलेंगे पी के तरफ, तो यहां है क्या, लेस देन इक्वल टू और फिर है लेस देन, तो सही होता लेस देन, ये दोनों में तो सही लेस देन होता, लेकिन यहां बराबर दिया है तो गलत। तीसरा देखिए, एस बड़ा, एस बड़ा है भी से, एस बड़ा है भी से, एस बड़ा है भी से ना, एस ग्रेटर देन भी दिया है, तो एस से भी पर जाना है, एस ग्रेटर देन भी, यहां ग्रेटर देन भी है, तो अगर एगो है तो एक के गो इकलौते सही होगा यही, लेकिन यहां ग्रेटर देन दिया है इसलिए गलत हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि इन दोनों के बीच एक ही सिंबल है, एक ही सिंबल है तो यही सिंबल सही होगा। अगर मान लीजिए कि दे दिया P बड़ा है N से, N बड़ा है K से, K बड़ा है L मान लो T से, तो एक ही सिंबल है तो कोई निष्कर्ष में इस तरह रहेगा P बड़ा है T से, तभी सही होगा, तभी सही होगा। लेकिन इसमें अगर मान लो कि यहां बराबर दे दिया, वो सिंबल है ये नहीं है, P बराबर T दे दिया, तो ये बिल्कुल गलत होगा क्योंकि इसमें कहीं चर्चे नहीं है। तो S और V के बीच चर्चा केवल ग्रेटर देन इक्वल टू का है और यहां केवल ग्रेटर देन दिया इसलिए गलत हुआ, क्योंकि ये जो सिंबल कथन में है वो निष्कर्ष में नहीं है तो गलत, ठीक है। कथन हमेशा सही रहता है। अब एक बात सुन लो, यहां एक फंसाने वाला क्वेश्चन हो सकता था। क्वेश्चन क्या फंसाने वाला हो सकता था, ये जो निष्कर्ष है ना, जब भी आपका पहला निष्कर्ष मतलब निष्कर्ष का पहला पद और अंतिम पद मिल रहा हो, जैसे एस एस से मिल गया, यू यहां भी से मिल गया, जब कभी दो मिल जाएगा आपस में तो आइदर का केस बनता है, लेकिन वहां एक कंडीशन है जो चेक करने की जरूरत है, इसमें नहीं है। एस एस मिला, यू भी से नहीं मिला। आगे हम सवाल वैसा लेके आए हैं, आपको समझाएंगे। इस सवाल को देखिए तो एक ही कथन है, यहां पर तीन निष्कर्ष दिया हुआ है। एल के तरफ से चलते हैं, L L less than N पढ़ते हैं। एल के तरफ से चलना है, एल के तरफ से चलना है और एन तक आना है। एल से एन तक आते हैं तो लेस देन इक्वल टू, फिर आ रहा है लेस देन और फिर आ रहा है लेस देन ये वाला। तो इन सब सिंबल में कौन सही होता है, लेस देन, तो लेस देन सही होता है, सही है, पहला सही है। दूसरा सवाल आओ, सॉरी दूसरा निष्कर्ष, के ग्रेटर देन एम, तो के से एम के तरफ जा रहा है, के से एम के तरफ जा रहा है, के से एम के तरफ, तो ग्रेटर देन आया है, ग्रेटर देन आया है, तो ग्रेटर देन इधर से बढ़ रहे हैं तो ग्रेटर देन बोल रहे हैं, के ग्रेटर देन एम सही है। देखो के से एम के तरफ जाएंगे तो के ग्रेटर देन एन पढ़ेंगे तो ग्रेटर देन हुआ, फिर एन ग्रेटर देन एम तो ग्रेटर देन हुआ, ग्रेटर देन ग्रेटर देन में ग्रेटर देन सही, तो के ग्रेटर देन एम सही है।
तीसरा है आर लेस देन एन, तो आर के तरफ से पढ़ेंगे तो आर लेस देन एन होता है, तो आर के तरफ से ही पढ़ेंगे, निष्कर्ष जैसे है वैसे ही पढ़ लेते हैं। आर के तरफ से पढ़ते हैं, आर यहां है और एन यहां है, आर के तरफ से पढ़ेंगे हम एन तक आएंगे तो लेस देन और फिर लेस देन, तो आर के तरफ से पढ़ेंगे एन तक जाए तो लेस देन लेस देन मिला, तो लेस देन लेस देन में लेस देन सही होता है, यहाँ आर लेस देन एन है, ये भी सही है, यानी तीनों निष्कर्ष सही है। जब तीनों निष्कर्ष सही है तो यहां पर देगा सभी निष्कर्ष उपयुक्त हैं, ऑप्शन बी दोस्तों आपका आंसर हो गया। मुझे लगता है कि अब आगे आपको कुछ करने की जरूरत नहीं, लेकिन हाँ कुछ सवाल आएगा जो आपको फंसाएगा, रुक जाइए, आइए इसमें आ जाइए, ठीक है। निष्कर्ष यहां देख रहे हैं, कथन यहां है, W ग्रेटर देन यू, तो चलना किधर से है, शुरू में है W, तो W की तरफ से, W की तरफ से यू पर आएंगे, ठीक है। तो W की तरफ से आए तो पहले मिला ग्रेटर देन, और फिर मिला इक्वल टू, तो ग्रेटर देन वाला सही होगा, ये सही। दूसरा Z से चलेंगे और U तक पढ़ेंगे, Z ग्रेटर देन U है, क्या है, Z से हम U तक चलेंगे, Z से U तक चलेंगे तो Z से चले तो पहले मिला ग्रेटर देन इक्वल टू, फिर मिला ये ग्रेटर देन, और फिर मिला इक्वल टू। इन सब में बड़का भाई ग्रेटर देन होता है, ये सही होगा। Z के तरफ से ग्रेटर देन, तो Z के तरफ से Z ग्रेटर देन U, ये सही है। दूसरा लास्ट वाला ये Z लेस देन U है, Z less than, Z less than U पढ़ेंगे इसको, तो Z से U के तरफ आते हैं, अभी जस्ट बनाए हैं, तो Z से चलिएगा तो ये तो ग्रेटर देन इक्वल टू कहलाएगा, ये ग्रेटर देन कहलाएगा और ये इक्वल टू कहलाएगा। तो इसमें सही होगा कौन, ग्रेटर देन सही होगा, और यहां Z की तरफ से लेस देन दिया हुआ है तो ये गलत है। समझ गए कि नहीं? कहने का मतलब यह है कि आप इधर से पढ़ रहे हैं ना, Z के तरफ से Z लेस देन यू पढ़ रहे हैं, तो Z के तरफ से चलिएगा तो ये क्या दिया हुआ है, ग्रेटर देन, Z के तरफ से चलने पर ग्रेटर देन इक्वल टू, फिर ग्रेटर देन और ये इक्वल टू, तो ग्रेटर देन सही होगा और इसको Z लेस देन यू पढ़ा जाएगा। यहाँ ग्रेटर देन Z के तरफ से घुमा, Z के तरफ ऐसे घुमा रहा था तब सही होता है, ये गलत। पहला और दूसरा सही होगा, एक और दो सही है, ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आइए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, बस एक दो क्वेश्चन बचे हैं। देखिए एच के इक्वल टू आर, ये तो कथन है आपका, निष्कर्ष यहां आर के तरफ से निष्कर्ष पढ़ना है, निष्कर्ष दिया हुआ है R less than H, R यहां है एच यहां है, आर के तरफ से चलना है एच पर आना है, तो इक्वल टू और लेस देन दिया है, आर के तरफ से पढ़िएगा तो इक्वल टू है, इसको लेस देन कहिएगा तो लेस देन वाला सही होगा, तो लेस देन सही हो गया। अब आगे है आपका देखिए एफ ग्रेटर देन आर, तो एफ से चलिएगा आर तक आइएगा, तो less than R, sorry F से चलिएगा तो ग्रेटर देन है, ग्रेटर देन इक्वल टू में ग्रेटर देन सही, तो ग्रेटर देन सही। आगे चलिए अगला पढ़िए, H greater than J, H greater than J, तो एच से जे तक चलना है, एच से चलना है जे तक, एच ग्रेटर देन जे तो ग्रेटर देन इक्वल टू और लेस देन इक्वल टू आ गया। बताओ ग्रेटर देन है लेस देन इक्वल टू दो परिवार का आ गया, ग्रेटर देन और लेस देन अलग अलग परिवार है, ये गलत। तो पहला और दूसरा सही होगा, केवल निष्कर्ष एक और, एक और दो उपयुक्त है, केवल निष्कर्ष एक और दो उपयुक्त है, ऑप्शन सी आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। आइए अगला सवाल पर। अब देखिए ये आपका कथन है दोस्तों, लेकिन यहां पर एक कॉमा आ गया है, कॉमा आ गया है तो क्या करोगे? अब कॉमा आ गया है भैया, तो कॉमा आ गया है ना, तो आपको कैसे पढ़ना है से सुन लीजिए। यहां पर वाई दिया, अच्छा ओ है, इसमें देखो इसमें का कोई ना कोई कॉमन इधर मिलेगा, ये दूसरा निष्कर्ष है, ये पहला निष्कर्ष है, समझे? तो कोई ना कोई कॉमन होगा, तो ओ है, ओ के कॉमन, तो ओ को ओ के बराबर लिख दीजिए, ओ को ओ के बराबर लिख दीजिए, ओ को ओ के बराबर लिख दिए, ओ के बराबर जेड दिया हुआ है तो जेड बराबर में कर दीजिए, और ओ के बाद क्या दिया हुआ है, less than equal to P दिया हुआ है। अब ओ से आप इधरों जा सकते हैं, मतलब ओ बराबर है, ओ वाला रास्ता पर करके आप यहां तक आ सकते हैं, इधर नहीं जाना है, इधर अब नहीं जाना है, ठीक ना, इधर नहीं जाना है। यहां से चलिए ओ से यहां तक जा सकते हैं, ओ से आकर यहां ओ से इधर आ सकते हैं, ओ से यहां तक जाके इधर आ सकते हैं, क्योंकि ओ ओ के बराबर है, ओ को सामने लिख दिया हमने। अब देखो सवाल, Z greater than Y, Z से वाई के तरफ जाना है, जेड से किधर जाना है, वाई के तरफ, तो जेड है, जेड है, जेड के बाद आपको क्या मिला, इक्वल टू ओ मिल गया, ओ के बाद क्या मिला, आपको रास्ता ऐसे पकड़ के जाना है ना, क्योंकि वाई यहां है, जेड यहां है, तो ऐसे चलिएगा, लूडो छक्का ना खेले हैं, ऐसे ऐसे चलते हैं, तो जेड के बाद बराबर ओ और फिर ऐसे मिला ग्रेटर देन, और उसके बाद मिला greater than equal to Y तक पहुंच गए। ये तीनों सिंबल में बड़का भाई ग्रेटर देन होता है, ग्रेटर देन वाला सही होगा, तो ये पहला निष्कर्ष सही हो गया। इतना आसान है, ये बात आपको नहीं बताया जाता है, सुन लीजिए। आगे देखिए, C less than equal to O, C और ओ है तो ओ यहां है और सी यहां है, तो ई ओ से ई ओ गए, कोई दिखते नहीं है, वो एक ही बात है। ओ से सी से ऊपर जाना है, यानी सी यहाँ है तो सी से ऊपर जाएँगे तो पहले मिला ग्रेटर देन और तब मिला लेस देन इक्वल टू, देखो गड़बड़ा गया, अब मिला फिर लेस देन, अब मिला equal to, greater than I less than वाला परिवार आ गया, दो परिवार जैसे ही मिलता है कोई रिलेशन नहीं बनेगा, एकदम कसम खैले है, ये परिवार वाला ओकरा से कोई समझौता नहीं। लेस देन इक्वल टू पढ़ाया तो गलत हो गया, वो निष्कर्ष गलत, यानी पहला सही है दोस्तों, केवल निष्कर्ष एक उपयुक्त है, ऑप्शन ए सही। आइए ऐसा क्वेश्चन हमने और रखा है, एक क्वेश्चन रखा है, देखिए क्वेश्चन ऐसा रखा है जो आपको कंफ्यूज कराता। देखो ये है, देख लिए, क्लियर है। अब देखो लेकिन यहां कॉमा है, तो कॉमा है तो कोई ना कोई इसमें, इसका इसमें मिलेगा, इसका कोई ना कोई इसमें मिलेगा। क्या मिल रहा है भैया? ई मिल रहा है, ई मिल रहा है ना, तो यहां ई लिख देते हैं हम, ऊपर में ही लिख देते हैं, ये वाला ई को ले आए, और E less than equal to D है, ई के इधर लेस देन, ई से पढ़ेंगे तो ग्रेटर देन हो गया, माने यही चीज हम उतार दिए। हमने क्या किया, ये चीज को ही मैंने यहां उतार दिया, ई से पीछे लिख दिया, ई के पीछे, ई से पढ़िएगा तब तो E greater than equal to D हुआ, तो E greater than equal to D, इधर से पढ़ते तो D less than equal to E पढ़ते, ऐसे पढ़ते। ये तो हमने लिख दिया। अब दोस्तों इसको पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप चाहो तो टी से ऐसे करके ई, ई, ई से डी पर जा सकते हो, जे से भी ई के माध्यम से डी तक जा सकते हो, ऐसे जा सकते हो। निष्कर्ष है आपका J greater than D, J से डी पर जाना है, जे ग्रेटर देन, जे से चलना है, ग्रेटर देन, फिर यहां से ग्रेटर देन इक्वल टू ही ना पढ़िएगा, ऐसे जाना है, जे से ई पर, ई से डी पर जा सकते हैं, ऐसे ही तो रास्ता है। तो आपको सबसे पहले मिला greater than equal to, J से चले तो ग्रेटर देन इक्वल टू, और जे से जाइएगा ई पर, ई से फिर डी पर, तो फिर उसको हम greater than equal to he, equal to ही बोलेंगे। तो greater than equal to, greater than equal to में ग्रेटर देन इक्वल टू सही होता, ठीक है। अब देखिए यहां है क्या, यहां क्या है, ग्रेटर देन है, तो ये गलत। दूसरा, पहला गलत हो गया। दूसरा निष्कर्ष है J greater than equal to D, तो J greater than equal to D, तो देखो जे से अगर डी पर जाते हैं तो greater than greater than equal to, माने greater than equal to greater than equal to मिलता है। तो आपको वही चीज मिला, वही चीज मिला कि जो यहां है, यानी greater than equal to greater than equal to में सही हुआ। दूसरा है E greater than T, E greater than T दिया है दोस्तों, तो अब बताओ ई से टी पर जाना है आपको, आपको कहां जाना है, ई से टी पर। ये दो, ये गलत है, पहला सही।
ई से टी पर, ई कहाँ है? यहाँ है, और टी यहाँ है, तो ई से आइए टी पर, ई से आइए टी पर, तो ई से टी, चूंकि ई लिखते भी तो कोई दिक्कत नहीं था, जैसे यहाँ लिखा हुआ था ई था, E greater than equal to D. चलो ई से टी जाना है तो यहीं से चलेंगे, तो यहां पर मिलेगा सबसे पहले हमको ग्रेटर देन और तब मिलेगा इक्वल टू। तो कौन सही होगा इसमें से बताइए? ग्रेटर देन वाला, तो ग्रेटर देन यहां है, यानी दूसरा भी, तीसरा भी सही, दूसरा तीसरा सही, यानी केवल निष्कर्ष दो और तीन उपयुक्त है। ऑप्शन ए हो गया आपका आंसर। ठीक है दोस्तों, तो चलिए, और मुझे लगता है कि बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ गया होगा, और आज की सेवा को यहीं पर समाप्त करते हैं। हम मिलते हैं फिर आपसे अगली वीडियो में। Thank you, best of luck.